सभी किसान साथियों को RAJESH KATARIA तरफ से नमस्कार। आज हम बात करेंगे भी बरसात के समय ड्रेचिंग क्यों ज़रूरी है, कैसे करनी चाहिए और कौन-कौन सी विधि से करनी चाहिए। तो आज हम बात करेंगे भी रासायनिक विधि और जैविक विधि, दोनों विधि से किस तरह से ड्रेचिंग करनी चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी किसानों से अनुरोध करूंगा वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर वीडियो आपसे शेयर होती रहे, क्योंकि वीडियो बनाते समय बहुत ही ज़्यादा मेहनत होती है। तो आप उसको लाइक और शेयर करेंगे तो हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। और वीडियो कभी भी <clears throat> अधूरी ना देखें, क्योंकि वीडियो में काफ़ी मेहनत से हम हर पॉइंट पे बहुत गहनता से बात करते हैं। वीडियो लंबी ज़रूर हो जाती है, लेकिन अगर पूरी देखेंगे तो पूरा फ़ायदा मिलेगा, अधूरी देखेंगे तो कोई भी जानकारी आपको उपलब्ध नहीं होगी, क्योंकि अधूरी जानकारी हमेशा घातक होती है। तो चलते हैं वीडियो पे। तो सबसे पहले बात करेंगे भी बरसात के समय क्यों ज़रूरी है ड्रेचिंग। बरसात के समय क्या होता है, जैसे अभी का जो मौसम है बहुत ज़्यादा उमस भरा हुआ, बहुत ज़्यादा गर्मी है मौसम के अंदर, हवा बिल्कुल भी नहीं चल रही है, उमस से पसीना बिल्कुल नहीं सूखता। तो जब पौधे को एक समय ऐसा मिलता है, बरसात का समय मिलता है, दूसरा फिर उसके बाद उमस का समय मिलता है, फिर उसके बाद बिल्कुल धूप निकल आती है। तो इस तरह से पौधा डैमेज होना शुरू हो जाता है। उसके अंदर कई तरह की जो फंगस होती है, हानिकारक फंगस, वो जड़ों में बहुत ज़्यादा नुकसान शुरू कर देती है। जब समान मौसम रहता है तो उस समय कोई भी किसी तरह का डिजीज़ आने की संभावना नहीं होती, लेकिन जब ख़राब मौसम होगा, कभी बरसात का मौसम, कभी गर्मी का मौसम, कभी उमस का मौसम, तो डिजीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में आपके खेत में आने की संभावना हो जाती है। तो डिजीज़ आने से पहले ही अगर आप ड्रेचिंग कर देंगे तो आपका पौधा मरेगा नहीं, क्योंकि जब किसान दो दो तीन तीन चार चार साल पाँच पाँच साल एक पौधे पे मेहनत करता है और वो पौधा अचानक चला जाता है तो बड़ा दुख होता है। तो आपका किसी भी तरह को नुकसान ना हो तो उसके लिए ड्रेसिंग करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे भी जैविक विधि से। जैविक विधि से ड्रेसिंग उसके लिए आपने क्या करना है, मैं दो तरीके बताऊंगा जैविक में भी। एक तो गोबर के खाद के साथ और एक भाई पानी के साथ। तो पहले विधि बताएंगे भाई गोबर के खाद के साथ। <clears throat> सॉरी, गोबर के खाद के साथ आपने क्या करना है, लगभग 200 केजी गोबर खाद लेना है और उसके अंदर दो किलो ट्राइकोडर्मा, दो किलो सुडोमोनास और लगभग एक लीटर कंसटिया इफ्को कंपनी का मिल जाता है, जिसको हम जैविक एनपीके भी कहते हैं। अगर वो ना मिले तो एक litre Agrovira plus liquid fertiliser, अगर वो भी उपलब्ध ना हो सके किसान भाइयों को, तो आप एक लीटर हुमिक एसिड वो इसके अंदर मिक्स कर लें और साथ ही साथ संभव हो सके तो माइक्रो राजा भी खाद के अंदर मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि वो आपकी जड़ों का विकास करने में बहुत बड़ा सहायक होता है। तो इस सभी को आपके गोबर के खाद में मिला लें और गोबर के खाद में मिलाने के बाद इसको चार से पाँच दिन ऐसे ही छोड़ दें छाया बना के, और इसमें नमी कम से कम भी चालीस से पचास परसेंट बनाएं। हो सके तो गौमूत्र भी आप इसके अंदर मिला सकते हैं, दस लीटर गौमूत्र और एक के जी गुड़, उसको चौबीस घंटे पहले मल्टीप्लाई कर दें और फिर उसके बाद इससे आपकी नमी भी हो जाएगी खाद के अंदर। और इसको चार पाँच दिन के बाद अगर आपने बेड बना रखा है, जैसे अभी आपको मैं दिखाऊं, इस तरह से अगर बेड है, ये बेड बना रखे हमने, जहां हम अपना अमरूद है, ये बेड है, ये थोड़ा ऊंचा दिखाई दे रहा होगा आपको। तो बेड के दोनों साइड, जैसे ये हमारा पौधा है, ये हमारा पौधा है और ये बेड है और ये साइड है, यहाँ बेड के दोनों साइड इधर भी उधर भी आप उसका बिखराव कर दें। और बिखराव करके अगर जुताई का समय है तो जुताई कर दे, नहीं तो कस्सी या फावड़े से उसको मिक्स कर दें।
दूसरा जैविक में ही है लिक्विड। जैसे आपने एक लीटर ट्राइकोडर्मा वर्डी, उसके अंदर एक किलो गुड़ और 200 लीटर पानी एक ड्रम में मिक्स कर दें। तीन से चार दिन में तैयार हो जाता है। उसको सुबह शाम घुमाएँगे और एक दूसरे ड्रम में 200 लीटर पानी और एक के जी सूडोमोनास। अगर लिक्विड में है तो लिक्विड एक लीटर ले सकते हैं, बाकी परसेंटेज के ऊपर डिपेंड होता है। उसके बाद उसको भी इसी तरह एक किलो गुड़ मल्टीप्लाई कर दें। इसके बाद भाई सागरिका या कंसटिया या भाई एग्रोवीरा प्लस, वो भी एक लीटर लें, उसको भी इसी तरह ड्रम में 200 लीटर के ड्रम में घोल लें और एक किलो गुड़ घेर दें। जब आपका ये पूरी तरह से तैयार हो जाता है, चार पाँच दिन में रेडी हो जाएगा, तो इसको आप या तो स्प्रे मशीन के आगे नोजल निकाल दें या भी बाल्टी भर भर के अपने पौधे के चारों तरफ डब्बे से डाल दें या भी स्प्रे मशीन से, यानी कि जो 600 लीटर है वो पूरा का पूरा अपने खेत के अंदर डाल दें। एक एकड़ की बात कर रहे हैं हम। अब बात करते हैं भाई रासायनिक विधि। रासायनिक विधि से मैंकोजिम और कार्बेंडाजिम या तो दोनों का मिश्रण ले लें या आधा केजी कार्बेंडाजिम आधा केजी मैंकोजिम, दोनों को 200 लीटर पानी में घोल लें और पानी में घोलने के बाद उसकी अपने खेत के अंदर ड्रेसिंग कर दें।
या भाई रेडोमिल गोल्ड एक के जी उसको आप 200 लीटर पानी में घोल के और उसकी भी ड्रेसिंग कर सकते हैं। अगर किसी ने हाइडन सिटी हाइडन सिटी पे ये जो नॉर्मल है, जहाँ 400 से 500 पौधे लग रहे हैं, उसके लिए है। अगर किसी के 800-900 पौधे हैं, क्योंकि जैसे अभी आपका दिखाई दे रहा होगा, हमारा हाइडन सिटी पे है, एक एकड़ में 900 पौधे हैं तो इसके लिए आपने लगभग हर आइटम डेढ़ गुना बढ़ा लेना है। जैसे मैंने ट्राइकोडर्मा का उदाहरण दिया था आपको, पाउडर रूप में जब गोबर के खाद मिलाते हैं तो वो दो के जी था, वहाँ तीन के जी ले लें। और जहाँ लिक्विड में हमने बताया था आपको एक के जी, वहाँ आप डेढ़ के जी ले लें। और इसी तरह से जैसे मैंकोजिम और कार्बेंडाजिम दोनों मिला के एक के जी, यहाँ पर डेढ़ के जी ले लें। तो इस तरह से अगर आप ड्रिचिंग करेंगे तो आपका पौधा हर तरह के मौसम को सहन कर पाएगा। जो हानिकारक फंगस जो आपके पौधे में अटैक मारती है, वो अटैक नहीं मारेगी और आपका पौधा हरा भरा रहेगा, तंदुरुस्त रहेगा, आपको किसी तरह से नुकसान नहीं होगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।